अयोध्या का विमानतल का लोकारपण प्रधान मंतरी नरेंद मोधी जी के करकमलों के द्वारा कल होने जा रहा है ये केवल अयोध्या के लिए एक महतुपूर्ण तिती नहीं है केवल उत्तर प्रदेश के लिए महतुपूर्ण तिती नहीं है केवल भारत संपूर भारत वर् कि संपूर्ण विश्व के लिए एक महत्व पूर्ण दिती है। भगवान पुर्शोतम राम की जनम भूमी में आवागमन की सुविधा उपलब्ध हो पाए। ये हम सब लोगों की एक जिग्यासा थी। प्रधान मंत्री जी का एक स्वयम का एक संकल्प था। कि अति आधुनिक एरपोर्ट, रेलवे स्टेशन, सभी आवागमन की सुविधा अयोध्या में परियाप्त मात्रा में स्थापित होनी चाहिए। जब आप कल उपस्तित होंगे तो आप सुवयम देखेंगे कि जहां एरपोर्ट के अंदर विमानतल के अंदर अति आधुनिक व्यवस्था उपलब्ध है, वहीं उस विमानतल का संपून आकार पुरानी वस्तुकला, पुरानी मंदिर की संस्कृती, मंदिर का आर्किटेक्चर के आधार पर पून रूप से किया गया है। अंदर के द्वार में और संपून अंदरुनी शेत्र में मर्यादा पुर्शोतम भगवान शी राम की पून जीवन की अलग-अलग शैलियां भारत्य कला और संस्कृती और शमता के आधार पर अलग-अलग दृश्य में दिखाई गई हैं। पटी-चित्र के आधार पर, राजारवी वर्मा जी के आधार पर और यही एक सोच विचारधार और आदेश प्रधानमंत्री जी का सदेव रहा है। कि अति-आधुनिक व्यवस्ता हो लेकिन भारत के हर एक कोने में भारत की प्राचीन संस्कृती, भारत की प्राचीन वैभव, भारत की प्राचीन अध्यात्मिक शक्ती का स्वरूप हर एक हवाई अड़े पर दिखे और उसी कलपना को और उसी संकलप को पूरा करने के जा रहा है और मैं आपको अश्वस्त करता हूँ कि पूर्ण सुविधा आयोधिया को जरूर मिलेगी वर्तमान में 6500 मीटर स्क्वेर मीटर की शेत्रफल में ये एरपोर्ट बना हुआ है करीब 13 से 15 एपरन है एरपोर्ट का प्लेंज के लिए हर तरीके का विमान एरबस A321 बोइंग 737 वा उतर पाएगा दुटिय भाग में इस रन्वे को भी हम आगे जाके बढ़ाने वाले हैं ताकि बड़े विमान भी हाँ आपाएं जहां वर्तमान में 6500 मीटर का एरपोर्ट बन चुका है दुटिय भाग में हम लोगं की कलपना है कि 50,000 स्क्वेर मीटर का ए स्क्वेर फुट का एरपोर्ट का टर्मिनल में तो ये संभावना हैं अयोधिया के लिए कल एरपोर्ट का शुभारम प्रधान मंत्री जी के करकमलों के द्वारा किया जा रहा है और आने वाले 22 तारीकों जन्वरी के 22 तारीकों भगवान राम की प्रान प्रतिष्ठा भव ये राम मंदिर में जो केवल 140 करोड भारतिय जन्ता का सपना नहीं लेकिन विश्व में बैठे हुए भारतिय संस्क्रिती के साथ जुड़े हुए एक-एक व्यक्ति का सपना था पांच सो साल पुराना एक सपना पांच हजार साल पुराना एक सपना है और उसे अगर किसी स किसी ने साकार किया है और सपने को संकल्प में परिवर्तित करके उस संकल्प को सिधी तक ले जाने का एक परिश्यम अगर किसी ने किया है तो प्रधान मंत्री नरिंद मोदीजी ने किया है ताकि हर खबर हो आपके घर आमारुजाला निश्पक्ष निर्भी निरंदर